आज की वीडियो दोस्तों मैं आप लोग को ये बताऊंगा कि कैसे आप अपने किसी भी लैपटॉप या पीसी में जिसकी RAM one G B, two G B या फोर जी बी के आसपास है, उसमें आप पबजी को without lagging in ultra HD graphics में कैसे प्ले कर सकते हैं। एंड इसके अलावा मैं आप लोग को ये भी सिखाऊंगा कि गूगल प्ले स्टोर की जो कोई भी एप्लीकेशन आप अपने पीसी में या लैपटॉप में किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हैं विदाउट इमुलेटर। एंड इसके अलावा उसमें रूट परमिशन आप लोगों ने कैसे गेन करना है ताकि आप किसी भी गेम या एप्लीकेशन में अनलिमिटेड मोड मनी हासिल कर सकें। तो वीडियो को लास्ट तक देखते देखते रहिएगा एंड ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है, सो आप लोगों ने ये वीडियो स्किप नहीं करनी। तो चलिए शुरू करते हैं एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों ने इस वेबसाइट पे जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जस्ट आप लोगों ने इस पर टैप करना है एंड then boom, आप लोग इस वेबसाइट पे आ जाओगे। इस वेबसाइट पे आप लोगों को Phoenix OS for x eighty six आप लोगों को मिलेगा। It doesn't mean कि आपके पास विंडो सिक्सटी फोर बिट की है या थर्टी टू बिट की या एटी सिक्स बिट की है, जस्ट आप लोगों ने इसको डाउनलोड करना है। एंड यहाँ पर आप लोगों ने इसका स्क्रॉल डाउन करके आपके पास आएगा Phoenix OS installer three point five point zero and based on Android version seven point one. So आप लोगों ने इस पर क्लिक करना है। एंड इसके बाद यहाँ पर हमारे पास इसके दो ऑप्शंस हैं, मैक और विंडोज़ के लिए। सो मैं आप लोग को विंडोज़ का मेथड बता रहा हूँ। सो आप लोगों ने जस्ट विंडो के डाउनलोड सेक्शन पे क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद आप लोग के पास यहाँ पर मेगा की एक वेबसाइट खुलेगी। सो उसकी थोड़ी सी प्रोसेसिंग होगी कुछ ही सेकंड में एंड then boom, आप लोग के पास यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। डाउनलोड का ऑप्शन आने के बाद आप लोगों ने जस्ट डाउनलोड पे क्लिक करना है एंड जैसे ही आपके पास ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी, आपके पास इसकी फाइल डाउनलोड फोल्डर में आपके पास आ जाएगी। मैं स्टेप को स्किप कर रहा हूँ जस्ट because कि मैं ये ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ, ये फाइल मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोडेड है। सो यहाँ से मैं हम इस स्टेप को स्किप करेंगे एंड here it is, मेरे पास ये फाइल ऑलरेडी डेस्कटॉप पे पड़ी हुई है। सो इस पर डबल टैप करेंगे एंड then हम हमारे पास कुछ एक इस तरह का मेन्यू आएगा, एक पॉपअप विंडो आएगी। सो उस पर हमारे पास तीन ऑप्शन होंगे। तीन ऑप्शन में से पहला ऑप्शन हमारे पास इंस्टॉल का ऑप्शन होगा। जस्ट आप लोगों ने इंस्टॉल पे क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे कहेगा कि हार्ड डिस्क की किस ड्राइव में आप लोगों ने इस फाइल को इंस्टॉल करना है। सो, मेरे पास सी में वन ज़ीरो सिक्स जी बी की टोटल स्पेस है। सो मैंने वहाँ पर पार्टीशन ज़्यादा की हुई है। सो मैं इसे सी में इंस्टॉल करूँगा। मैं रिकमेंड भी करूँगा कि आप सी में इसे इंस्टॉल करें। अगर आप डी या ई में इंस्टॉल करते हैं तो आप लोगों का कोई भी डाटा लॉस कुछ भी नहीं होगा एंड ये स्मूथली आपके कंप्यूटर या पीसी या लैपटॉप पे रन करेगा। सो आप लोगों ने पार्टीशन सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट करना है एंड then यहाँ पर यहाँ पर हमारे पास ये चार ऑप्शंस है, sixteen G B, four G B, eight G B, sixteen G B या थर्टी टू जी बी। सो ये आप लोग को कह कह रहा है कि बेसिकली ये कितने जी बी पे, आ, क्योंकि ये एक Android बेस्ड वर्जन है। सो जिस तरह मोबाइल की इंटरनल इंटरनल स्टोरेज होती है, इसमें भी ये आपको कह रहा है कि कितनी इंटरनल स्टोरेज आप इसके लिए रखना चाहते हैं। सो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप सिक्सटीन जी बी रखें एंड जस्ट because कि मेरे पास जो सी में पार्टीशन बहुत ज़्यादा है, सो मैं इस पर थर्टी टू जी बी पे ही इंस्टॉल करूँगा, बट आप सिक्सटीन जी बी पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं, ये स्मूथली वर्क करेगा।
एंड यहाँ पे आप इससे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे एंड uh, कुछ ही सेकंड में या कुछ ही मिनट में, दो तीन से तीन से चार मिनट में आपके पास ये इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगी। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का मेन्यू आएगा एंड then हमारे पास वो पहला ऑप्शन होगा रीबूट नाउ पे। जैसे ही आपके पास इंस्टॉलेशन इंस्टॉलेशन कंप्लीट होगी आपके पास रीबूट नाउ का ऑप्शन आएगा। आप लोगों ने इसे टैप करना है। टैप करने के बाद आपके पास आपका जो पीसी लैपटॉप रीस्टार्ट होगा उस पर चार से पाँच मिनट की रीस्टार्ट प्रोसेसिंग होगी इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने की। एंड then आपके पास कुछ इस तरह का वेलकम टू फिनिक्स ओएस का हमारे पास एक आ जाएगा। सो आप लोगों ने उस पर टैप करना है। एंड सो यहाँ पर हमारे पास वेलकम टू फिनिक्स ओएस आएगा एंड देन आपके पास यहाँ पर आप लोगों ने लैंग्वेज इंग्लिश कर लेना है एंड आप लोगों ने नेक्स्ट करना है एंड लाइसेंस एग्रीमेंट को भी आप लोगों ने एक्सेप्ट करना है एंड देन इसको भी नेक्स्ट कर दे फ़िलहाल के लिए। एंड देन आप लोगों ने फिनिश पे क्लिक करना है तो आपके जो पीसी या लैपटॉप जो है उसकी डेस्कटॉप स्क्रीन आएगी बेसिकली आपके पास। सो विद इन कुछ ही सेकेंड आपके पास ये कंप्लीट जो इंस्टॉलेशन है उसकी कंप्लीट हो जाएगी। सो, यहाँ से मैं आप लोगों को गाइड कर देता हूँ कि इसके बाद आप लोगों ने बेसिकली क्या करना है। सो, यहाँ पर ये हमारे पास ऑलरेडी डन हो चुका है एंड देन यहाँ से सबसे पहले मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि मेरे पास यहाँ पर मेरे पीसी या लैपटॉप में प्ले स्टोर का ऑप्शन भी आ चुका है एंड मेरा जो पीसी है या लैपटॉप है वो कम्प्लीटली Android वर्जन बन चुका है। सो, इसमें मैं गूगल प्ले स्टोर की कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर चुका हूँ कर सकता हूँ एंड इसके अलावा ये जो मेरे पास Android वर्जन है वो कम्प्लीटली रूटेड वर्जन है। सो मैं कोई भी गेम या किसी भी एप्लीकेशन पबजी या क्लैश ऑफ क्लैन या कुछ भी किसी भी गेम में अनलिमिटेड मोड मनी एक्सेस कर सकता हूँ अगर मुझे इसका कंप्लीट मेथड आता हो तो। सो, यहाँ से आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये प्ले स्टोर वर्क कर रहा है एंड जस्ट बिकॉज आप लोग को दिखाने के लिए मैं यहाँ से रूट चेकर का एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करूँगा एंड उसे मैं रन करके भी आप लोग को दिखाऊंगा कि मेरा जो पीसी का जो ये ओ फिनिक्स ओ एस वर्जन है ये कम्प्लीटली रूटेड है। सो, यहाँ से आप लोग को कम्प्लीटली गाइडेंस मिल जाएगी एंड uh, ये मेरे पास ऑलरेडी तकरीबन इंस्टॉल हो चुका है। सो यहाँ से हमारे पास डाउनलोड होने के बाद इंस्टॉलेशन इसकी कंप्लीट होगी। सो, इसके बाद डाउनलोडिंग इसकी कंप्लीट हो जाएगी कुछ ही सेकंड में एंड बूम हमारे पास ये डाउनलोड हो चुका है, इंस्टॉल हो चुका है। एंड इसको आप लोगों ने यहाँ से यहाँ पर हमारे पास जैसे मोबाइल में तीन ऑप्शंस होते हैं, आप लोग ये भी देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पर तीन मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और इस तरह के ऑप्शंस है, बैक अप करने का ऑप्शन और स्क्रीन पे लाने का ऑप्शन। सो वहाँ पे भी आप लोग क्लिक करके जो बैकग्राउंड एप्लीकेशन है उसे आप रिमूव कर सकते हैं, किल कर सकते हैं। सो ये आप लोग देख सकते हैं। एंड इसकी कुछ जो मेन सेटिंग्स है, कुछ मेन इसकी थ्योरी है, वो मैं आप लोग को फर्दरली गाइड करूँगा। उससे पहले मैं आप लोग को इसकी सेटिंग्स गाइड कर दूं कि यार आप लोगों ने इसके यूज़ कैसे करना है। सो ये कम्प्लीटली Android बेस्ड वर्जन है एंड इसमें आप प्ले स्टोर की कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हैं, या चाहे वो क्लैश ऑफ क्लैन है, चाहे वो आ, आपके पास कॉल ऑफ ड्यूटी, जो हमारे पास call of duty mobile application आई हुई है, चाहे आप पबजी वगैरह इंस्टॉल करना चाहें। एंड मैं पबजी को ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ जस्ट बिकॉज कि मैं नहीं चाहता कि आपके सामने दो जी बी की फ़ाइल इंस्टॉल करूँ एंड आप लोगों का काफ़ी सारी टाइम, सारा जो टाइम है वो ज़ाया हो। सो यहाँ से जस्ट मैं इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ। डाउनलोड होने के बाद आप लोग को मैं देखो दोबारा दिखा दूँ कि ये आप लोगों ने बैकग्राउंड एप्लीकेशंस को किल करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है बिकॉज कि आपके आपके जो सिस्टम की रैम है वो कंज्यूम नहीं होगी।
उसके बाद मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि मेरा जो ये सिस्टम है वो सक्सेसफुली रूटेड है एंड रूट एक्सेस इसमें पहले से ही गेन है। सो आप लोग ये भी रूट एक्सेस का भी बहुत बड़ा एडवांटेज इससे गेन कर सकते हो। आपके पास यहाँ पर इस तरह का एक वीआईपी सेक्शन का एक पॉपअप भी आता रहेगा। सो आप लोगों इसको आप लोगों ने बाय करने की ज़रूरत नहीं है, बट अगर आप लोग बाय करना चाहते हैं सो यार वेल एंड गुड, आप लोग बाय करो। ये इतनी एक बहुत बड़ी कॉन्ट्रीब्यूशन है इनकी। सो आप लोगों ने जस्ट उसे ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके पास क्रॉस का ऑप्शन आ जाएगा, जस्ट आप लोगों ने इसे क्रॉस कर देना है। सो यहाँ से हम इसे चेक पे क्लिक करेंगे एंड चेक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सुपर यूज़र का रिक्वेस्ट हमारे पास आ चुका है, जिसका मतलब है कि मेरा जो ये डिवाइस है, जो लैपटॉप है या पीसी या कुछ भी हो, वो सक्सेसफुली रूटेड है। मैं अगेन आप लोग को दिखाता हूँ कि मेरा जो ये डिवाइस है, सिस्टम है, वो सक्सेसफुली रूटेड है। सो मुझे रूट करने की ज़रूरत नहीं है एंड जस्ट कुछ ही एप्लीकेशन में अनलिमिटेड मोड मनी हासिल करने के लिए आप लोग को अपने मोबाइल को रूट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। उन्हीं एप्लीकेशंस को आप लोग पीसी या लैपटॉप पे इंस्टॉल करके उनमें आप अनलिमिटेडली कुछ भी पंगेबाजी जो भी करना चाहें आप उसमें कर सकते हैं। सो जिससे आप, जिसके ऊपर आपके ओरिजिनल अकाउंट को भी कोई इशू नहीं होगा। एंड मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि मेरे जो इस Android बेस वेरिएंट का जो Android वेरिएंट है वो सेवन पॉइंट वन नॉगट है एंड आप लोग ये देख सक देख चुके हैं। इसके बाद हम लोग जस्ट पबजी पे जाएंगे। पबजी पे जाने के बाद यहाँ पे मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि मेरे पास जो पार्टीशंस है वो ये हमारे पास Android बेस इसकी पार्टीशन है एंड इसके बाद आप लोग के पास जो बाकी आपकी पार्टीशंस है, जो सी ओ, डी ओ या ई ओ, सी के अलावा या चाहे सी में भी आप लोग जा सकते हैं, इनमें आप कम्प्लीटली एक्सेस कर सकते हैं, कोई डाटा लॉस नहीं है, कुछ भी नहीं है। एंड उसके मज़े की बात मैं आप लोग को ये बताऊं कि आप लोग अगर फिनिक्स ओएस को इंस्टॉल करते हैं, फिनिक्स ओएस के इंस्टॉल करने के साथ साथ आप लोग विंडो को भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तीन चार विंडो या दो विंडो को भी आप इंस्टॉल करें, उसके साथ आप फिनिक्स ओएस को भी इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं। फिनिक्स ओएस कुछ भी नहीं है, बहुत ही लाइटेड विंडो है, बहुत बहुत ही लाइटेड ऑपरेटिंग सिस्टम है। सो मैं आप लोग को इसकी फर्दर डिटेल साथ साथ गाइड करता रहूँगा। सो, उसके बाद मैं आप सबसे पहले जो हमारा मेन मोटो है, मैं आप लोग को पबजी दिखाता हूँ। पबजी में जाकर ULTRA HD Graphics में आप लोग को प्ले करूँगा एंड आप लोग देखेंगे कि मेरे जो लैपटॉप पे इसके ग्राफिक्स कितने मज़े के शो हो रहे हैं, आप लोग ये देख सक, देख सकेंगे। सो आप लोगों ने यहाँ पर इस पर क्लिक करना है एंड पबजी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस पर ऊपर आप लोग देखेंगे यहाँ पे ग्रीन येलो सॉरी ब्लू सा आइकन है, वहाँ से भी आप लोग इसकी सेटिंग्स को कर सकते हैं। आप लोग इसके तीन चार ऑप्शंस होंगे उसमें, सो आप लोग वो भी वहाँ से आप लोग अपने मुताबिक रिक्वायरमेंट के मुताबिक आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। एंड मैं ज़्यादा वीडियो को लेंथ नहीं देना चाहता, बहुत ही मेहनत की है मैंने इस वीडियो पे। सो ज़्यादा से ज़्यादा मैं आप लोग को चीज़ें गाइड करना चाहता हूँ बहुत ही कम टाइम में। सो यहाँ से वो आप लोगों ने खुद चेकआउट करना है। सो हमारे पास गेम ऑलरेडी डन हो चुकी है एंड यहाँ से हमने एक अकाउंट भी लॉगिन कर कर लिया है। अकाउंट में लॉगिन होने के बाद आप लोग को मैं सेटिंग्स की तरफ लेके चलूँगा एंड सेटिंग्स में जाने के बाद हम इसके ग्राफिक्स को चेक करेंगे and just settings and then graphics पे क्लिक करेंगे। ग्राफिक्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि H D R ultra H D हमारे पास अभी तक अवेलेबल नहीं है। So H D R and नीचे आप लोग देख सकते हैं कि हाई ग्राफिक्स में हम लोग प्ले कर रहे हैं, H D R ultra H D में हम लोग इसे प्ले करेंगे। रियलिस्टिक में भी आप लोग इसे प्ले कर सकते हैं एंड इससे अपर वेरिएंट्स पे भी आप इसे प्ले कर सकते हैं। सो, कोई भी हम एरेंगल में प्ले करेंगे, किसी भी मैप में इसे प्ले करते हैं, आप लोग को इसके ग्राफिक्स शो हो जाएंगे या कि हमारे पास किस तरह के ग्राफिक्स इसके शो हो रहे हैं। एंड मैं आप लोग को कम्प्लीटली बता रहा हूँ कि कोई इसमें लैगिंग नहीं है। आप कॉल ऑफ ड्यूटी प्ले करें, पबजी प्ले करें, कुछ भी प्ले करें, कम्प्लीटली स्मूथली प्ले करेगा, विथ ULTRA HD Graphics में प्ले करेगा। अब इसके रीजंस मैं आप लोग को बताता हूँ बेसिकली ये लैगिंग क्यों नहीं करता। सो, क्या है कि आप किसी भी लैपटॉप या किसी भी सिस्टम को ले लीजिए जिसमें आप विंडो को इंस्टॉल करते हैं एंड 10-15 एप्लीकेशन, आपको कुछ ऐसी एप्लीकेशन जैसे डिस्कॉर्ड एप्लीकेशन हो गई एंड ओ बी एस स्टूडियो हो गया और इस तरह की कुछ काफ़ी सारी एप्लीकेशन होती हैं जो आप लोग यूज़ करते हैं। उस तरह की एप्लीकेशन भी आपकी इंस्टॉल होती हैं। एंड इसके बाद आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपके मोबाइल में जो सिस्टम है उसमें और Games भी इंस्टॉल्ड होती हैं एंड इसके साथ आप लोगों ने इमुलेटर को भी इंस्टॉल किया होता है। सो, क्या है कि आपका जो सिस्टम है उसमें जो विंडो इंस्टॉल होती है वो आपके मोबाइल, आपके सिस्टम की आधी परफॉर्मेंस को कंज्यूम करता है, बिकॉज आपके पूरे ऑपरेटिंग, पूरे हार्डवेयर को वो रन करता है। सो उसमें आप सी को भी वो यूज़ कर रहा होता है, सी के साथ आपकी परफॉर्मेंस यानी रैम और उसके प्रोसेसर को भी यूज़ कर रहा होता है। उसके बाद जो कुछ इसकी हाफ परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस बच जाती है वो आपकी बाकी एप्लीकेशंस ले जाती हैं। कुछ जो बाकी एप्लीकेशंस होती हैं, Games होती हैं, वो आपके बैकग्राउंड में रन करती हैं एंड आपके आपके इंटरनेट को भी कंज्यूम कर रहा होता है। एंड इसके बाद जो बाकी रह जाती है वो आपकी इमुलेटर को जो रिक्वायर्ड होती है। अगर आप लोग कभी, आप लोगों ने कभी गौर किया हो तो आप लोग किसी भी एप्लीकेशन पीसी में या लैपटॉप में इमुलेटर को यूज़ करते हैं, दो या तीन इमुलेटर्स या एक इमुलेटर को भी यूज़ करते हैं, सो वो हैंगिंग करना स्टार्ट कर देता है या हीटअप करता है। सो उसकी वजह ये होती है कि वो बहुत ज़्यादा सीपीयू यूजेज उसमें हो रहा होता है। सो आपकी रैम और आपकी जो रोम है या आपके सिस्टम की या आपके उसकी जो सीपीयू यूजेज है वो बहुत ही ज़्यादा डिवाइड हो जाती है। उसके बाद आपके पास जो बाकी रैम बन जा, बच जाती है थोड़ी बहुत, तो वो मिलती है गेम को, पबजी को। सो पबजी क्योंकि हाईली ग्राफिक गेम है, सो वो थोड़े बहुत ग्राफिक्स पे वर्क ही नहीं करता, सो वो लैगिंग करना स्टार्ट कर देता है। एंड उसको क्योंकि उसे रैम से ही नहीं मिल, मिल पाती, और उसको जो है प्रोसेसर सही तरह से उसे रन नहीं कर पाता, ग्राफिक्स उसे सही तरह से ग्राफिक कार्ड सपोर्ट नहीं कर पाता। एंड आपको पता है कि ग्राफिक कार्ड अगर आपके मोबाइल की सॉरी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम की रैम चार जी बी है तो उसका ग्राफिक कार्ड अगर आपने एक जी बी का लगाया सो वो स्मूथली वर्क करेगा। अगर आपके सिस्टम की ग्राफिक, ग्राफिक कार्ड वन जी बी है बट उसकी रैम बारह जी बी का आप लोगों ने उसके उसमें रैम है आपकी या दस जी बी की रैम है, सो वो क्या करेगा कि ग्राफिक कार्ड अगर आपको वन जी बी है तो वो थ्री जी बी की तरह आ, की स्पीड में रन करेगा और वो बहुत ही हाईली ग्राफिक्स को सपोर्ट करेगा। सो उसकी वो क्या है कि वो कम्प्लीटली आपके हार्डवेयर पे स्मूथली रन कर रहा होता है एंड उसी कम्प्लीटली प्रोसेसर या उसकी रैम उसको कंज्यूम कर रहा होता है।
सो, हमारे पास, मैं बेसिकली आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप जब ये based PC Android based variant को आप इंस्टॉल करेंगे तो आपके पास कम्प्लीटली स्मूथली वर्क करेगा PUBG. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपको मोबाइल रूट करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आपको जो एप्लीकेशन, जिस एप्लीकेशन में मोड मनी हासिल करना चाहें उसे कम्प्लीटली आप इसमें हासिल कर सकते हैं। एंड यही चीज़ थी, मैं आप लोगों के साथ फर्दर डिटेल्स इसकी शेयर करता रहूँगा तो ये 20 मिनट की वीडियो बन जाएगी। आई होप आप लोग उस तरह की नहीं चाहोगे। सो, अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इंशाल्लाह नई वीडियो में, तब तक के लिए बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़, bye, thank you so much for watching, bye bye.